मिर्जाबुर मेरे दिल्ली राष्टिय महिला आयों की सदस्य ने वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये जिला पंचायात सभागार में महिलाओं की समस्याओं को लेकर बैठकी जिसमें अपर पुलिस अधिक्षक नगर संजय कुमार वर्मा सीयो सीटी फ्रभात रायव अन्य पुलिस अधिकारी उपस्तित रहे देखिए हमारे संबाद्दाता तौसी पैमत की रिपो सर बताया कि आज जिला पंचायल भौन में महिला की सब्सक्राइब कानफिसी के समवाई की गई है देखिए हमारे जनुपद में जो महिला संबंदी समस्षा है आती है राष्ट्री महिला आयोग गैली से उस संबंद में आज आनलाइन वर्चुल जो है कि गई है उसमें महिला आयोग की एक मिंबर ने हमसे बात किया है और उन्होंने वर्चुल मिटिंग के दोरान जितनी मामने ते उसकी समिच्छा क कि अउन्हों ने मिर्जापूर में जो भी मामने लंबित थे उन्होंने कहा है कि उसको निसारण करा दे साथी साथ हमने भी को अशेवर किया है कि हमने मिर्जा पूर पुलिस जो है महिनाओं समद्धी जो पराद होता है इसमें ततपर्ता के शाहत कारवाई करती हो कई एसे मामलों में 40-40 दिन में अज इवन कारवास की कारवाई कराई आप भी अधिकत होंगे आप लोग मेडिया वाले आप जानके बहुत बाकि अभी जो हमारे कट्रा में एक मामला आया है इसमें दस साल की बच्ची की अत्या हो गई थी शजाद जो फूल घटना होई थी उसमें भी हम बहुत समय दिन सी लोगी कारवाई कर रहे हैं उसको पर्शू कर रहे हैं हमारे शेत्रा अधिकारी नगर मगल बैठें हुगे उनके विजिदी किया गया है वाके इंस्पेटर कट्रा होगारा को और हमें सभी वरिश अधिकारी इसको लिए लिए हैं कि जो फिसी कोर्ट में इसको चलाया जाय करने के लिए प्रतिबद्ध है और निश्यत और से आस्वास हम करते हैं कि हम महिला संबंद्य पराथ को कभी भी टॉलर नहीं करेंगे अज हमारे सामने आये तो हमें 8-9 मामले आये लेकिन हम चार मामले जो अभिरेखी रूप्स थे उस मामले को निस्पार किया है और जो भी उसका वाजिब निड़े हो सकता था और जल्दी जल्दी हम उसका निस्थारां करते हुए